ओनली थ्री मिनट्स में करूंगा टॉपिक क्लियर। आज की वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे किसी भी पीरियड में आपने जो टोटल Purchase की उसमें से किस किस Stock-Item को कितना कितना Purchase किया, इसको एक ही Click पर, एक ही स्क्रीन पर एक साथ देखना चाहते हैं तो किस तरह से देखेंगे। इसके लिए गेटवे ऑफ Tally मुख्य मेन्यू, यहाँ से मैं डिस्प्ले मोर रिपोर्ट में जाऊंगा, फिर जाऊंगा Account बुक्स में और फिर इसके बाद जाऊंगा मैं Purchase रजिस्टर में। मैं आ गया Purchase रजिस्टर में और यहाँ पर मेरी जो भी Purchase है मंथली वाइज मुझे इस जगह पर मिल जाती है। यहाँ पर आप किसी भी मंथ को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दीजिए, अल्ट के साथ एफ टू प्रेस करिए, वो पीरियड करिए जिस पीरियड के अंतर्गत आप ये जानकारी लेना चाहते हैं। मैं यहाँ पर कर देता हूँ एक अप्रैल 2022 से लेकर 31 जुलाई 2022, है ना। तो 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 जुलाई 2022 के बीच में मैंने जो Purchase की उसकी जानकारी मुझे इस जगह पर मिल रही है। अब आप साइड में आइए, साइड में यहाँ बटन बाहर है, एक बटन आपको मिलेगा जिस पर लिखा हुआ होगा चेंज व्यू। चेंज व्यू के बटन पर कर दीजिए Click, आप चेंज व्यू में आ जाएंगे और यहाँ पर व्यूज के अंतर्गत आपको लिखा हुआ मिलेगा एक्सट्रैक्ट। एक्सट्रैक्ट को सिलेक्ट कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए तो आप इस स्क्रीन पर आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर देखेंगे तो जो Purchase Account के अंतर्गत Purchase का लेजर हमने क्रिएट किया था वो दोस्तों यहाँ पर डेबिट हुआ इक्कीस लाख चालीस हजार पांच सौ रुपए से। यानी इस पीरियड के अंतर्गत अब जो भी हमने Product Purchase किए हैं उनकी बेसिक वैल्यू है इक्कीस लाख चालीस हजार पांच सौ रुपए। अब आपको क्या करना है, फिर साइड में आना है और यहाँ पर चेंज व्यू के बटन पर आपको फिर से Click करना है। जैसे आप चेंज व्यू के बटन पर Click करेंगे, चेंज व्यू आपको कुछ अलग तरीके से दिखाई देगा। यहाँ व्यूज के अंतर्गत फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आपको इन्वेंट्री वाइज एक्सट्रैक्ट। आपको इन्वेंट्री वाइज एक्सट्रैक्ट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देना है। आप इस स्क्रीन पर आ जाएंगे और यहाँ पर आप इससे रिलेटेड जानकारी ले पाएंगे। कैसे, इसको समझाने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप देखिए 1 अप्रैल 2022 से लेकर 31 जुलाई 2022 का पीरियड इस जगह पर शो रहा है और इस पीरियड के अंतर्गत हमने जो जो भी Stock-Item Purchase किए है ना, वो सारे के सारे Stock-Item मुझे इस जगह पर दिखाई दे रहे हैं और हर Stock-Item से रिलेटेड जानकारी भी हमको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि अमंड्स Stock-Item के बारे में बात करें तो देखिए यहाँ पर इनवर्ड क्वांटिटी के कॉलम में शो रहा है 7300 किलोग्राम। तो इस पीरियड के अंतर्गत अमंड्स Stock-Item को हमने 7300 किलोग्राम Purchase किया है। रेट के कॉलम में शो रहा है एक सौ इक्कीस रुपए अड़तालीस पैसे। तो यहाँ पर जो औसत रेट है वो आपको यहाँ पर मिलेगी, है ना। जैसे कि अमंड्स Stock-Item को कभी हमने किसी पार्टी से एक सौ अट्ठारह रुपए प्रति किलोग्राम से भी Purchase किया, एक सौ बाईस रुपए प्रति किलोग्राम से भी Purchase किया, कभी कभी एक सौ पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम से भी मैंने Purchase किया। तो औसत जो रेट निकल कर आएगी वो आपको औसत रेट के कॉलम में मिल जाएगी। अमाउंट में है आठ लाख छियासी हजार आठ सौ रुपए। तो इस पीरियड के अंतर्गत जो हमने सात हजार तीन सौ किलोग्राम अमाउंट Purchase किया है उसकी जो टोटल अमाउंट है वो है आठ लाख छियासी हजार आठ सौ रुपए। इसी तरह से आप हर एक Stock-Item के बारे में इससे रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं। सबसे नीचे देखेंगे तो यहाँ पर देखिए इक्कीस लाख चालीस हजार पांच सौ रुपए ग्रांड टोटल हो रहा है। यानी इस पीरियड के अंतर्गत हमने जो भी Stock-Item Purchase किए उनकी जो बेसिक वैल्यू है वो इक्कीस लाख चालीस हजार पांच सौ रुपए। और किसी भी Stock-Item के बारे में आपको डिटेल में जानकारी लेना है उसको सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दीजिए। अमंड्स Stock-Item को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस किया तो जिस जिस Purchase वाउचर की एंट्री में मैंने अमंड्स Stock-Item को Purchase किया वो सारी एंट्री मुझे इस जगह पर दिखाई दे रही है। अब कौन सी यहाँ पर वैल्यू रेट के कॉलम में जो रेट आ रही है वो कहां से उठकर आ रही है इसको समझ लेते हैं। इसको सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस किया तो देखिए एक सौ बीस रुपए ये वाली रेट उठकर आ रही है ना, यानी टैक्स लगाने से पहले की, इसको बोलते हैं बेसिक रेट है ना। तो बेसिक रेट आपकी इस जगह पर उठकर आएगी है ना। तो दोस्तों इस तरह से आप इससे रिलेटेड सारी जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद।